इंडिया ही एक ऐसा देश है जहाँ पे लायन और टाइगर एक साथ पाए जाते हैं। हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल वेजिटेशन की। नेचुरल वेजिटेशन आप जानते ही हो, the vegetation which is without human interference since last at least 20 to 25 years. 25-30 साल, 20-25 साल से जिस जगह पर ह्यूमन का कोई इंटरफेरेंस ना हुआ हो, उस एरिया को, जैसे कोई फॉरेस्ट का एरिया है जहाँ पे ह्यूमन ने कोई मॉडिफिकेशन ना किया हो, पेड़ ना काटे हो, ना लगाए हो, so that untouched part of the forest is called natural vegetation. अगर वहाँ पर 20-25 साल से कोई ह्यूमन का इंटरफेरेंस ना हुआ हो तब, सिर्फ इसी केस में। तो नेचुरल वेजिटेशन का कंजर्वेशन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप जानते हो कि पूरे वर्ल्ड के अंदर जो एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है वो ट्रीज़ का भी हो रहा है, फॉरेस्ट का भी हो रहा है, और ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। लाइक आज के डेट में जो इतने सारे फ्लड्स आते हैं, या फिर कहीं पे रेनफॉल ही नहीं होती है, या फिर जो कार्बन डाइऑक्साइड लेवल बढ़ता जा रहा है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, इन सब के पीछे कहीं ना कहीं रीज़न फॉरेस्ट मतलब ट्रीज भी हैं। सो कंजर्वेशन मतलब संरक्षण जो है वो बहुत ज़रूरी है नेचुरल वेजिटेशन का। और नेचुरल वेजिटेशन क्या होता है मैंने आपको बता ही दिया। सो कंजर्वेशन uh, करने से एक्चुअली कंजर्वेशन कैसे कैसे किया जा सकता है हम ये भी देखेंगे। तो एक डिफॉरेस्टेशन आप सबको पता होगा, मतलब cutting down a large number of trees is called deforestation, पेड़ों का काटना मास नंबर पे। अब इसी का उल्टा होता है एफोरेस्टेशन, मतलब planting of large number of trees. तो अगर प्लांटिंग करेंगे, अगर बहुत सारे पेड़, बहुत सारे पेड़ लगाएंगे तो क्या होगा, कंजर्वेशन होगा, फॉरेस्ट बचेंगे, उनका एक जो लेवल है वो मेंटेन रहेगा, जिससे क्या होगा, हम नेचुरल वेजिटेशन हमारा बचा हुआ रहेगा और जो भी ये प्रॉब्लम है इनसे हम बच पाएंगे। Like forest, flood, even desertification भी हो जाता है कुछ एरियाज का अगर वहां पर प्रॉपर नेचुरल वेजिटेशन ना हो। फॉरेस्ट से हमें मिलते हैं मेडिसिनल हर्ब्स। ये फॉरेस्ट ही हमारे एनिमल्स को हैबिटेट प्रोवाइड करते हैं, और जब ये हमारे एनिमल्स को हैबिटेट प्रोवाइड करते हैं तो एक हमारा इकोसिस्टम भी बचा हुआ रहता है जो हर एक लिविंग बीइंग जो भी इस अर्थ पे है उसके लिए जरूरी है। अब कंजर्वेशन की बात करें तो हम कंजर्वेशन जब करेंगे तो बहुत सारी चीज़ों को हम बचा पाएंगे इस अर्थ पे। और कंजर्वेशन सिर्फ हम फॉरेस्ट का करेंगे तो केवल फॉरेस्ट का कंजर्वेशन नहीं होगा, बल्कि एक पूरे इकोसिस्टम का कंजर्वेशन होगा। सबसे बड़ा जो फैक्टर है ग्लोबल वार्मिंग, जिससे ओजोन लेयर का जो होल है वो हुआ है और वो बढ़ रहा है इनफैक्ट। तो ऐसी चीज़ों को रोकने के लिए, ऐसी चीज़ों को चेक करने के लिए we need forest conservation. Now let's talk about wildlife. तो इंडिया जो है यहाँ पे वाइल्ड लाइफ भी बहुत ही अच्छा है। Like in India there are like reptiles, mammals, हर तरह के एनिमल्स यहाँ पे पाए जाते हैं, अराउंड 15,000 स्पीसीज के फ्लावर्स पाए जाते हैं। सो, हमारे यहाँ ट्रीज, फ्लावर्स सब कुछ अबंडेंट क्वांटिटी में है और बहुत सारी स्पीसीज पूरे वर्ल्ड की इंडिया में पाई जाती हैं। और इंडिया ही एक ऐसा देश है जहाँ पे लायन और टाइगर एक साथ पाए जाते हैं, नहीं तो और किसी देश में लायन और टाइगर एक साथ किसी देश में नहीं पाए जाते हैं। So we have reptiles, we have mammals, we have insects, we have most of the species which are found around the world. तो इंडिया uh, जो है, India is a land of diverse species also, है ना, जहाँ पे एनिमल्स और प्लांट्स अलग अलग स्पीसीज के पाए जाते हैं। अब अगर हम पूरे वर्ल्ड लेवल पे बात करें तो वर्ल्ड लेवल पे आपको पता ही है कि Africa is very rich in wildlife. Africa में बहुत तरह का वाइल्ड लाइफ होता है। इनफैक्ट वहाँ पे लोग वाइल्ड लाइफ सफारी के लिए भी जाते हैं, आपने देखा है। इसके अलावा जो प्रेरीज है वहाँ पे कभी बहुत सारे बाइसन्स हुआ करते थे, जो एक जंगली भैंसे की तरह दिखता है। तो बाइसन जो होता था वो उनकी बहुत ज़्यादा हंटिंग हो गई, बहुत ज़्यादा उनका शिकार हुआ, इसलिए अब उनकी संख्या बहुत ज़्यादा नहीं बची है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया, कंगारू जहाँ पे रहते हैं, कोआलाज जहाँ पे रहते हैं, तो वहाँ पे भी बहुत अच्छा वाइल्ड लाइफ है। इसके बाद अगर हम वर्ल्ड के फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ की बात कर रहे हैं तो हमें अमेज़न के रेन रेन फॉरेस्ट को बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए। अमेज़न वो रेन फॉरेस्ट है जो लगभग 11-12 देशों में साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में फैला हुआ है। 60 परसेंट जो एरिया है ब्राज़ील का वो अमेज़न रेन फॉरेस्ट का पार्ट है और साउथ अमेरिका में अमेज़न रेन फॉरेस्ट है, जिसका अमेज़न रेन फॉरेस्ट जो है वो लगभग 10-12 देशों में फैला हुआ है। सो, इतने बड़े अमेज़न रेन फॉरेस्ट में लाइक वहाँ पे अगर जो नदी अमेज़न है, वर्ल्ड लार्जेस्ट रिवर है, उसकी उसमें जो नदी है बहुत सारी ट्रिब्यूटरी से मिलके बनी है, उसमें जो फिशेज हैं they are the most dangerous fishes in the world. Piranha, piranha भी वहीं पे पाई जाती है जो फ्लेश खाती है, मांस खाती है एनिमल्स का, किसी का भी। सो uh, इसके अलावा जो डेडली लाइक स्नेक्स होते हैं या फिर डेडली रेप्टाइल्स होते हैं वो सब अमेज़न में पाए जाते हैं। तो a variety of wildlife, a variety of trees are found in Amazon rain forest also. पूरे वर्ल्ड में क्लाइमेट अलग अलग है, according to the climate, according to the weather conditions, basically climatic conditions, the animals and plants are of different types. जो एनिमल्स और ट्रीज होते हैं, प्लांट्स होते हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट पाए जाते हैं। लाइक मैपल ट्रीज हमारे इंडिया में नहीं पाए जाते, वहाँ पे मैंगो ट्रीज नहीं पाए जाते। कश्मीर में कोनीफेरस ट्रीज होते हैं, बिहार में कोनीफेरस ट्रीज नहीं होते हैं। सो uh, ये सब क्लाइमेट uh, के हिसाब से होता है। Like there are many animals in India, like one horned rhinoceros, आपने राइनोसेरस जरूर देखा होगा, वो असम में पाया जाता है। गिर जो है that is famous for lions in Gujarat. Gir जो है गुजरात में है और गुजरात इंडिया में है, तो वो लायंस के लिए फेमस है। Tiger of the Sundarbans West Bengal है ना, काजीरंगा नेशनल पार्क। सो ये जो जगह हैं, Kaziranga national park is famous for rhinoceros by the way. So ये जो एरियाज हैं हमारे इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट, यहाँ पे अलग अलग तरह के एनिमल्स पाए जाते हैं। अब पहले हमने बात की कि जो प्लांट्स हैं उनको बचाना है और साथ ही में हमें ये भी ध्यान रखना है कि हमें एनिमल्स का भी, वाइल्ड लाइफ का कंजर्वेशन करना बहुत ज़रूरी है, उनको बचाना बहुत ज़रूरी है। तो वाइल्ड लाइफ को बचाने के लिए लाइक फॉरेस्ट, जो डिफॉरेस्टेशन हो रहा है उसको रोकना चाहिए, जो फॉरेस्ट फायर, जंगलों में आग लग जाती है उनको कंट्रोल करना चाहिए या फिर कोशिश करनी चाहिए कि वहाँ पे आग ना लगे। कई एक बार जो फॉरेस्ट फायर होते हैं they are because of the people, बहुत सारे लोग जाते हैं, कैंपिंग करते हैं और वहाँ पे आग जली हुई छोड़ देते हैं जिसकी वजह से आग लग जाती है। ऐसे भी रीजन्स कई एक बार देखे गए हैं। सो फॉरेस्ट फायर है, डिफॉरेस्टेशन है, हंटिंग है, पोचिंग है, जो हंटिंग वगैरह होती है उसके वजह से भी वाइल्ड लाइफ खतरे में है। कुछ स्पीसीज एंडेंजर्ड हैं और कुछ एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं, मतलब विलुप्त हो चुकी हैं। सो वाइल्ड लाइफ का कंजर्वेशन भी बहुत ज़रूरी है। हमारे यहाँ एक्चुअली एक इकोसिस्टम होता है, जैसे अगर हम इसी एरिया की बात करें तो यहाँ पे एक पर्टिकुलर एक इकोसिस्टम है। इस इतने से एरिया में कुछ एनिमल्स भी होते हैं, कुछ इंसेक्ट भी होते हैं, कुछ बर्ड्स भी होते हैं, बटरफ्लाइज भी होती हैं। सो बेसिकली ये जो इकोसिस्टम होता है यहाँ पे एक पर्टिकुलर टाइप के लाइक uh, पाए जाते हैं एनिमल्स और उन सभी को uh, जिंदा रहने के लिए they need some important things to live upon. तो इसलिए हमें कंजर्वेशन करना बहुत ज़रूरी है।